हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम आप सभी को जो बताएंगे, यदि आपका छत का पंखा बहुत स्पीड पे चल रहा है, आप चाहते हो उसको स्लो करना, तो आज की वीडियो में हम आपको छत के पंखे में जो रेगुलेटर है वो किस तरीके से लगाया जाता है। सबसे पहले जो उसका वायर होता है वो इस तरीके से एक वायर में रेगुलेटर के लगा देते हैं। उसके बाद जो दूसरा वायर होता है रेगुलेटर का, उसे हम या तो स्विच में भी लगा सकते हैं और अन्य भी जगह, जैसे कि अब आप देखोगे वीडियो में। और इस पे जब हम जोड़ लगाते हैं तो अच्छे तरीके से टेप मार देते हैं। ये वही तार है जो हम जो स्विच होता है स्विच में ऊपरली साइड लगा के रखते हैं। आप ऊपर लगाओ या नीचे लगाओ, उसे हम एज ए हाफ बोलते हैं। जो छत के पंखे में होता है उसे हम हाफ बोलते हैं। जैसे लाइट से जब हम स्विच पे ऑन ऑफ करते हैं तो जितनी ऑन ऑफ करने की जितनी भी ऊपर जो तारों की संख्या होती है वो सब हाफ में काउंट होती है। तो इसका जो ये तार है, ये चाहे तो आप इसमें भी, जैसे इसका तार कुछ बढ़ा हुआ है इसमें लगा सकते हैं या अच्छे से टाइट भी कर सकते हैं, जैसे आप उचित समझे वैसा कर सकते हैं। आप बिजली का तार कभी भी लूज़ ना छोड़ें। आप कभी भी काम करें तो उस चीज़ का थोड़ा सेफ्टी प्रिकॉशन का बहुत ध्यान रखें। और जब भी बिजली संबंधित कोई भी कार्य करो तो सबसे पहले मेन स्विच ऑफ कर लो। जैसे कि हमने यहाँ से मेन स्विच ऑफ करने के बाद इन्वर्टर की लाइन भी बंद कर दी है। कभी-कभी क्या होता है, जो इन्वर्टर करंट है वो आ जाता है, तो इसीलिए इसे अच्छे तरीके से बंद कर लेते हैं। ये हमने रेगुलेटर लगा दिया है। अब हम इसकी टेस्टिंग करेंगे कि वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। तो देखिए कि हमारा पंखा बंद है तो हमने लाइट चालू कर ली है, यानी कि लाइन जोड़ दी है। अब देखिए हम इसे चला कर देख रहे हैं तो ये देखिए काम कर रहा है और प्रॉपर तरीके से, अच्छे तरीके से काम कर रहा है। यदि आप भी चाहते हैं अपने घर के पंखे में रेगुलेटर लगाना तो इस तरीके से लगा सकते हैं। धन्यवाद।